छत्तीसगढ़ में सत्ता जाने के बाद एक तरफ जहां पूर्व Cm Bhupesh Baghel लगातार एक्टिव हो गए हैं और वे खास तौर पर कानून व्यवस्था को लेकर सरकार को जमकर घेर रहे हैं, तो दूसरी तरफ वो पुलिस जो कभी उनके आदेश पर काम करती थी, उसी ने उनके बेटे को थाने में बिठा लिया। उन्हें भिलाई पुलिस ने क्यों बुलाया, इसके बारे में भी हम आपको आगे बताएंगे। सबसे पहले उस घटना के बारे में जान लीजिए कि आखिर घटना थी क्या। ये घटना 19 जुलाई 2024 की है। इस दिन भिलाई के ग्रीन वैली में रहने वाले सत्तावन साल के सहायक प्रोफेसर विनोद शर्मा कहीं जा रहे थे। इस दौरान दो बाइक में सवार छह आरोपियों ने उन्हें रास्ते में रोककर पहले गाली गलौज की, फिर लाठी डंडों से उन्हें जमकर पीटा। प्रोफेसर गंभीर रूप से घायल हो गए और कई जगह फ्रैक्चर आए। प्रोफेसर ने शिकायत की थी कि उस पर हमला भिलाई चरोदा निगम के ठेकेदार प्रोबीर कुमार शर्मा ने करवाया था। प्रोफेसर पर हमले की इस वारदात के बाद भिलाई पुलिस ने जांच शुरू की। उसने छह में से तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया, लेकिन तीन अब भी फरार हैं। अब इसी मामले में पूर्व सीएम के बेटे Chaitanya Baghel से भी पूछताछ की जा रही है। उनसे पूछताछ करने से पहले ही पुलिस ने चारों तरफ से थाने में बैरिकेडिंग कर दी थी और किसी को भी अंदर आने नहीं दिया जा रहा था। अब आप सोच रहे होंगे कि इस घटना के तार पूर्व सीएम के बेटे Chaitanya Baghel तक कैसे पहुंचे, तो आपको बता दें कि इस मामले का मुख्य आरोपी प्रोबीर शर्मा है और प्रबीर शर्मा की नजदीकियां पूर्व Cm Bhupesh Baghel के बेटे Chaitanya Baghel के साथ हैं। यही वजह है कि प्रोफेसर पर जानलेवा हमले के तार Chaitanya Baghel से जुड़ गए हैं और पुलिस ने उन्हें पूछताछ के लिए थाने में बुलाया है। वैसे आजकल जिस तरह की राजनीति देश और प्रदेशों में चल रही है, उससे यही लगता है कि पहले सिर्फ लो प्रोफाइल क्रिमिनल ही जेल जाया करते थे, लेकिन आज कई बड़े नेता और आईएएस और आईपीएस जैसे अधिकारी जेल की सलाखों के पीछे हैं। लिहाजा किसी के लिए भी जेल जाना कोई बड़ी बात नहीं रह गई है। भिलाई के विधायक देवेंद्र यादव पहले ही जेल में हैं और अब इस मामले में भी सियासी भूचाल आना तय है। तो आप भी तैयार रहिए छत्तीसगढ़ के एक और सियासी संग्राम के लिए।